बस अब नो मोर नक्शे, नो मोर ड्रामेबाजी और नो मोर तफरी। अब हुकूमत ने सब्जेक्ट्स भी बहुत कम कर दिए हैं, थोड़े से सब्जेक्ट्स का इम्तिहान देना है, सीरियस हो जाओ और अब जो चीज़ें बता रहा हूँ उस पर अमल करना। सो लेट्स बिगिन. अस्सलाम वालेकुम students, this is Safi with you. दोस्तों, study tips के ऊपर मैं बेशुमार वीडियोस बनाता हूँ और आप लोग उससे फ़ायदा भी उठाते हैं। आप लोगों के फीडबैक जब आता है तो उससे दिल भी खुश होता है। तो आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसलिए बताने जा रहा हूँ क्योंकि अब सिर्फ बहुत कम टाइम रह गया है, एक महीना या पैंतीस दिन कुछ रह गए हैं और हुकूमत ने कहा है कि सिर्फ जो आपके Elective Subjects हैं उनकी तैयारी करनी है। जाहिर सी बात है आपको, क्योंकि उसी का एग्ज़ाम होगा। तो आज आज मैं समझ लें कि कुछ अपना तजुर्बा भी शेयर करूँगा आपके साथ। देखें, क्योंकि मैं जब स्टूडेंट था ना तो मेरे हालात कुछ इतने अच्छे नहीं थे कि मैं सिर्फ स्टूडेंट ही होता। मैं नौकरियां भी करता था, जॉब करता था, सुबह शाम में ट्यूशन्स भी पढ़ाता था अपने से छोटे बच्चों को, और फिर उसके साथ साथ पढ़ता भी था। तो मुझे ज़्यादातर आखिर का ही वक्त मिलता था एग्ज़ाम से पहले, महीना, दो महीना, तीन महीना, जिसमें मैं ज़्यादा पढ़ता था। तो एक तो मैं अपना तजुर्बा और उसके अलावा ज़ाहिर सी बात है जब आपके साथ बातें शेयर करता हूँ तो उसके लिए मुझे रिसर्च पढ़नी पड़ती है, आर्टिकल्स पढ़ता हूँ सब और दूसरों की वीडियोस देखता हूँ, तो फिर उसमें से कंसाइज करके जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो आप तक पहुँचाता हूँ। तो आज जो मैं आपके साथ टिप्स शेयर कर रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कम वक्त में Elective Subjects की तैयारी कैसे करनी है और अच्छे मार्क्स कैसे लेने हैं। तो देखिए, हम लोग हमेशा से ये सुनते हैं कि यार दोबारा पढ़ो चीज़ों को, यानी कि रिवाइज़ करो उसको और उसको हाईलाइट करो और नोट्स बनाओ, तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। लेकिन जितनी भी रिसर्च हैं, जितने भी आर्टिकल्स हैं, उन सब से ये ये समझ लें कि ये एविडेंस है एक कि वो एक इनएफिशिएंट वे है, उससे वक्त ज़्यादा लगता है और ज़्यादा अच्छे से आपको याद नहीं रहता। तो आज जो मैंने आपके लिए टेक्निक निकाली है जो कि रिसर्च बेस्ड है, प्रूव है, मैं उसके लिए आपको कन्विंस नहीं करूंगा, you have to be convinced. वो है एक्टिव रिकॉल, जिसे हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी कहते हैं और जिसे हम रेट्रीवल मेथड भी कहते हैं। अब इसके इसके अंदर तीन स्ट्रेटजीज हैं, ठीक है। जो सबसे पहली स्ट्रेटजी है वो है फ्लैश कार्ड्स की। अब आपको स्क्रीन पर एक दिख रहा होगा एंकी, ये एक एप्लीकेशन है। होता क्या है, देखिए मैं आपको कितना ही समझा लूँ कि यार वक्त कम है, मोबाइल फेंक दो उठा के और मोबाइल को सामने नहीं लाना और बिल्कुल वक्त ज़ाया नहीं करना, आप लोग ऐसा नहीं करेंगे, ये फैक्ट है। आप लोग उसको कम तो कर सकते हैं लेकिन बिल्कुल गायब नहीं कर सकते, आजकल का माहौल ऐसा है। तो जब मोबाइल आपके पास ही है तो उसको यूज़ करें एक अच्छी टेक्निक के लिए। ये एक स्ट्रेटेजी है जो कि समझ लें कि प्रूवन भी है कि एंकी फ्लैश कार्ड्स में क्या होता है, इस एप्लीकेशन में आप बड़े आसानी से अपने नोट्स और चीज़ें इसमें बना सकते हैं, बाकायदा पिक्चर्स भी इसमें लगा सकते हैं और उसको आप दे सकते हैं रेंज के वो हाई मीडियम लो करके ना।
तो इसमें क्या होगा कि आपने सिर्फ वो पिक्चर्स इसमें अपलोड करनी है मेन मेन चीज़ों की, जो जिन चीज़ों को आप हाईलाइट करते थे या नोट्स बनाते थे, अब आप उसकी पिक्चर्स या फिर उसके नोट जो है ना इसके अंदर आप सेव कर सकते हैं। और पूरे दिन में या हर चीज़ में जब भी आपको देखना हो तो उस इंपॉर्टेंट चीज़ का फ्लैश कार्ड आप देख सकते हैं और वो आपको रिकॉल हो जाएगा। देखिए, एक्टिव रिकॉल असल में होता ये है कि जो कुछ भी आप पढ़ चुके हैं, जो कुछ भी आपके ब्रेन के अंदर मौजूद है, you just need to recall that. आपने उसी को रिट्रीव करना है। जब आप अपने ब्रेन के अंदर से किसी चीज़ को दोबारा रिकॉल करते हैं तो वो बेस्ट मेथड होता है चीज़ों को याद रखने का और कम वक्त में एफिशिएंट वे में उसको जो है अपने जहन में लॉन्ग टर्म तक रखने के लिए। तो ये वो एक्टिव रिकॉल की पहली स्ट्रेटजी थी। इसकी जो दूसरी स्ट्रेटजी है वो मैं आपको बताऊं, उसका तजुर्बा मुझे इस तरह हुआ कि मुझे याद है जब मैंने इंटर कंप्यूटर साइंस से किया था तो उस वक्त मैंने जो है पेट्रो मैंने एक सेंटर हुआ करता था, वहाँ पे मैंने एडमिशन लिया आईटी के डिप्लोमे के लिए। तो वहाँ पे जब मैंने फ़्लो चार्ट्स को पढ़ा, फ्लो चार्ट्स यानी कि वो डायग्राम्स की तरह, ठीक है ना, अगर आप में से कोई नहीं जानता तो, तो वो मुझे इतना अच्छा लगा कॉन्सेप्ट कि आज तक मैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में उन डायग्राम्स को यूज़ करता हूँ। तो आपने जो है क्या करना है, क्लोज बुक डायग्राम्स को यूज़ करना है, यानी कि अपनी किताबों को बंद करके आपने कोई चीज़ पढ़ ली, किताब को बंद कर दें और अब उसको रिकॉल करें डायग्राम्स की शक्ल में। आप स्क्वायर्स बनाएं, उसके अंदर चीज़ें लिखें और जब आप डायग्राम्स की शक्ल में उसको बना लेंगे, ये आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा होगा, तो वो आपको हमेशा याद रहेगा और लॉन्ग टर्म तक याद रहेगा, क्योंकि वो डायग्राम्स की शक्ल में आपके जहन में फिट हो जाएगा और फिर उसको रिकॉल करना आसान हो जाएगा। तो ये थी दूसरी स्ट्रेटजी। और जो इसकी आखिरी स्ट्रेटजी है वो ये है कि देखें, कोई भी चीज़ जब हम नोट्स बनाते हैं, हम अपने सामने रखते हैं खोल के उसको, उसको पढ़ते जाते हैं और देख देख के नोट्स बनाते हैं, और ये गलत तरीका है। आपने नोट्स बनाने हैं लेकिन किताब को बंद करके और उसको किताब को या अपने जर्नल को बंद करके, और उसका तरीका ये होगा कि you have to ask the questions from yourself. आपने कोई चीज़ पढ़ी, उसको बंद करें, और अगर बंद नहीं भी कर रहे, चलें आसानी के लिए उसको खोल के रखें, लेकिन जो जो चीज़ आप पढ़ते जाएँ ना पैराग्राफ्स में, उस पर क्वेश्चन बनाएं अपने जहन में कि यार इस ये जो मैंने पढ़ा है, ये मैंने जो कहानी पढ़ी है, इस कहानी से रिलेटेड या जो भी चीज़ मैंने पढ़ी है उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन हो सकता है, उस क्वेश्चन को लिख लें सिर्फ। और जब आप वो क्वेश्चंस अपने पास लिख लेंगे, फिर उस नोट्स को बंद कर दें और फिर उन सवालों के जवाबात आप खुद से लिखें। तो ये क्या होगा, ये रिकॉल करेगा आपके ब्रेन में से, और जब आप रिकॉल करेंगे अपने ब्रेन में से और ख़ुद उन क्वेश्चंस के जवाबात लिखेंगे तो वो बेस्ट हो जाएगा। बच्चों, मैंने आपके साथ अपना तजुर्बा भी शेयर किया और वो बहुत लंबी एक स्टोरी है, हालात हैं, लेकिन मैं आपको बिल्कुल बता रहा हूँ सच्चाई के साथ। अगर आप इस एक महीने में पूरी जान लगा दें, पूरी जान लगा दें, दम लगा दें यार, अपने माँ बाप का सर आपको फ़ख्र से बुलंद करना है, अच्छा स्टूडेंट बनना है, बहुत आगे बढ़ना है। दुनिया कहीं से कहीं जा चुकी है और हम लोग सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे लगे हुए हैं। अच्छे से पढ़ो और इसके बाद भी इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा और वीडियोस बना के आप तक मज़ीद study tips भी पहुँचाऊँ।